ओम नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव हर। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, तुम्हारी सात पीढ़ियों का इंतजार अब खत्म हुआ। अब आपके जीवन में मित्रों बड़ा चमत्कार होगा, आंखों में एक भी आंसू नहीं रहेगा, क्योंकि जिस चीज के लिए तड़प रहे थे वह चीज परमात्मा ने आपकी झोली में डाल दी है। और यह देखकर दुश्मन भी एक दूसरे का मुंह ताकते रह जाएंगे। आने वाला समय बहुत बढ़िया रहने वाला है। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय श्री महाकाल अवश्य लिख दीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे में आपको अपनी जिंदगी में कई सारे उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। कई बार दोस्तों आपका मन में एक बात आएगी कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, मैं भी उतनी ही मेहनत करता हूं जितने दूसरे कर रहे हैं, तो मुझे सफलता क्यों नहीं मिलती। कई बार आपके मन में आएगा कि तू नहीं कर पाएगा, अब मेहनत करना बंद कर दे। लेकिन दोस्तों, आपको इस प्रकार के नकारात्मक विचारों से इन 24 घंटे में दूर रहना है। आपको अपनी मेहनत पर ध्यान देते रहना है। एक समय आएगा जब आप जीवन में बहुत आगे बढ़ जाएंगे और आपके जो शत्रु हैं, जो लोग आपसे जलते हैं, वह बस खड़े खड़े आपको देखते रह जाएंगे, वह आपको कुछ नहीं कर सकते। साथ ही दोस्तों, आपको बता दें, यह समय कुछ नई चीजों की शुरुआत करने के लिए काफी अच्छा समय है। यदि आप कुछ नया करना चाहते हैं, आप जीवन में आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं और खुद का कोई व्यापार या कारोबार करने की सोच रहे हैं, तो यह समय आपके लिए बहुत ही लाभकारी समय है। लेकिन इस समय आपको एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि जो अनजान लोग या यूं रहेगी जो आपके रिश्तेदार हैं या वे लोग जो आपसे जलते हैं, उन लोगों से आपको थोड़ा बच करके रहना होगा, क्योंकि आपकी खुशियां उन लोगों से बिल्कुल हजम नहीं होगी और वह लोग आपकी जिंदगी में दखल अंदाजी करने का पूरा पूरा प्रयत्न करेंगे। तो ऐसे लोगों से आपको समय रहते सावधान रहने की आवश्यकता ही, क्योंकि यह लोग दोस्तों आपको जीवन में आगे बढ़ता दे कभी भी खुश नहीं होने वाले। उसी के साथ दोस्तों, इस दिन आपको तीन चीजों का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। खासकर दोस्तों, पैसों के मामलों में बहुत ही सोच समझकर आपको अपने निर्णय लेने होंगे, क्योंकि आपकी अपने ही लोग आपकी खुशियों से जल रहे हैं, तो वह आपके पैसों को लूटने का प्रयास कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, आपको पैसों से जुड़े अपने सारे निर्णय बहुत सोच समझ कर लेने होंगे। कहीं ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में कोई गलत निर्णय ले बैठे और बाद में आपको जिंदगी भर केवल पछताना पड़े। इसलिए अपने तमाम फैसले, अपने तमाम निर्णय आप काफी सोच समझकर एवं समझदारी के साथ लेने की सलाह दी जाती है। साथ दोस्तों, जो लोग कारोबार को आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं या नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं, उन लोगों के लिए समय बहुत शानदार है। दफ्तर में आप पर काम का इस दिन काफी ज्यादा दबाव रह सकता है, जिसके कारण आपको अपने उच्च अधिकारों की डांट फटकार भी सुनने को मिल सकती है।
ऐसे में आपसे यही निवेदन रहेगा कि आप दफ्तर में अपने काम पर पूरा फोकस करें। यहां वहां की बातों से जितना हो सके बचकर रहे, अन्यथा दफ्तर में और मार्केट में आपकी छवि खराब होने में एक पल की भी दिन नहीं लगेगी। दोस्तों, आज बच्चों की गतिविधियों व शिक्षा संबंधी तैयारियों के विषय में भी जानकारी लेते रहे। कार्य क्षेत्र में अत्यधिक कार्यभार रहने की वजह से आपकी व्यस्तता और अधिक बढ़ जाएगी। मेहनत और परिश्रम का उचित परिणाम मिलने का समय आ गया है। आर्थिक स्थिति बेहतर होने से मन में खुशी व आत्मविश्वास बना रहेगा। ऑफिस में सकारात्मक माहौल रहेगा। दोस्तों, यह समय किसी प्रभावशाली लोगों से मुलाकात का मौका मिलेगा और बेहतर जानकारी भी हासिल होगी, इसलिए अपनी महत्वपूर्ण कार्यों पर विशेष ध्यान दें। किसी लक्ष्य की प्राप्ति में भाइयों का प्रयोग सहयोग प्राप्त होगा। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में विद्यार्थियों की रुचि बनी रहेगी। दोपहर बाद कुछ भ्रम जैसी स्थिति रहेगी। ऐसा लगेगा जैसे परिस्थितियां हाथ से निकलती जा रही हैं, परंतु धैर्य और संयम से आप समस्या को काबू में भी कर लेंगे। घर परिवार के कार्य में अत्यधिक व्यस्तता के कारण स्वयं पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे। व्यवसाय में प्रयास करने पर कोई रुका हुआ आय का स्रोत पुनः शुरू हो सकता है। इस समय किसी भी तरह की व्यवसाय संबंधी उधारी ना करें। नौकरी पेशा लोगों की मेहनत जल्दी ही उन्हें अपने लक्ष्य के निकट ले जाएगी। उच्च अधिकारियों का भी मार्गदर्शन रहेगा। व्यवहारिक दृष्टिकोण रखें। भावनाओं में बहने की बजाय चतुराई और विवेक से काम लेना परिस्थितियों को आपके पक्ष में करेगा। किसी अटके हुए या रुके हुए पैसे की वापसी भी संभव है। युवाओं को करियर अथवा शिक्षा से संबंधित कोई चिंता का भी समाधान मिलेगा। पब्लिक प्लेस पर किसी भी मुद्दे पर प्रतिक्रिया करने से पहले सोच विचार अवश्य कर ले। जल्दबाजी और गुस्से से स्थितियां और बिगड़ सकती हैं। अनावश्यक खर्चों पर काबू रखें तथा अपने बजट का ध्यान अवश्य रखें। कामकाज में थोड़ी मंदी की स्थिति रहेगी। इस समय अपनी व्यावसायिक गतिविधियों का गंभीरता तथा बारीकी से मूल्यांकन करने की जरूरत है। वर्तमान परिवेश में ज्यादा लाभ की उम्मीद न करें। कार्यभार की अधिकता की वजह से नौकरी पेशा लोग परेशान रहेंगे। आज दिन भर कुछ खास कार्यों में आप खुद को व्यस्त रखेंगे। पिछले कुछ समय से किसी कार्य के प्रति चल रहे प्रयासों के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। शेयर्स या किसी पॉलिसी आदि में निवेश करना लाभदायक रहेगा। विद्यार्थियों का ध्यान अब पढ़ाई में केंद्रित होता जा रहा है। संबंधों को संभाल कर रखने के लिए कुछ समय उनके साथ व्यतीत करना भी जरूरी है। बहुत अधिक व्यवहारिक हो जाना संबंधों में खटास ला सकता है। कभी कभी आपके अंदर अहम की भाव भावना उत्पन्न होने से आपके बनते काम बिगड़ जाते हैं। इसलिए अपने स्वभाव में सहजता बनाकर रखें।
व्यवसाय में विस्तार करने या किसी नए कार्य को शुरू करने के लिए कुछ प्लानिंग होंगी। किसी प्रभावशाली व्यक्ति की सलाह आपको नई उपलब्धियां प्राप्त करने में मदद करेगी। सरकारी सेवारत व्यक्तियों को भी अपने कार्यों के प्रति उचित योगदान देने से उच्चाधिकारियों से सराहना प्राप्त होगी। सुखद दिन व्यतीत होगा। आप अपनी प्रतिभा के दम पर अलग पहचान बनाने में भी कामयाब रहेंगे। कुछ खर्चे और चुनौतियां आपके सामने आएंगे, परंतु आप उन्हें हल भी कर लेंगे। विद्यार्थी अपनी किसी उपलब्धि को लेकर भरपूर आत्मविश्वास महसूस करेंगे। अपनी इच्छा पूर्ति के लिए किसी भी तरह का रिस्क लेने या जल्दबाजी करने से परहेज करें। ध्यान रखें कि किसी भी विपरीत परिस्थिति में भावनाओं के आवेश में न आए, इससे परिस्थितियां बिगड़ सकती हैं और संबंधों में भी कटुता आ सकती है। कारोबार में चल रही उथल-पुथल से आज कुछ राहत मिलेगी। अभी फाइनेंस से संबंधित कार्य पर अधिक ध्यान दें। व्यावसायिक संपर्क भी स्थापित होंगे जो कि लाभदायक रहेंगे। हो सकता है कि किसी वजह से आपको अपने उसूलों व सिद्धांतों से समझौता भी करना पड़े। किसी संबंधी के साथ कोई गलतफहमी चल रही है तो उसे दूर करने का आज अनुकूल समय है और इस कार्य में वरिष्ठ लोगों का भी सहयोग मिलेगा। आज किसी विशेष गति से लाभदायक संपर्क बन सकते हैं जो कि भविष्य के लिए बहुत ही बेहतरीन साबित होंगे। लेन देन के मामलों में सावधानी बरते संतान की कोई नकारात्मक गतिविधि की वजह से तनाव रहेगा। किसी की बातों में आकर आप अपना नुकसान कर सकते हैं। बेहतर होगा कि अपने निर्णय को ही प्राथमिकता दें। बाहरी गतिविधियों में ज्यादा समय व्यतीत न करें, चुनौतियों भरा समय रहेगा। बिजनेस में ज्यादा निवेश करना ठीक नहीं है। इस समय बिजनेस को नए तरीके से शुरू करने की जरूरत है। साथ ही कर्मचारियों तथा सहयोगियों के साथ भी उचित सामंजस्य बनाकर रखना जरूरी है। आज कोई खास उपलब्धि आपको मिलने वाली है। इस समय आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल होंगे, परंतु सफलता पाने के लिए कर्म प्रधान तो होना ही पड़ेगा। अपनी ऊर्जा का भरपूर इस्तेमाल करें। प्रॉपर्टी संबंधी कोई कार्य भी हल हो सकता है। भावनाओं में आकर कोई भी निर्णय ना लें। कुछ परिस्थितियों में व्यवहारिकता भी रखना जरूरी है। किसी खास वस्तु के खोने या चोरी होने की आशंका बन रही है। कभी-कभी आपकी शंकालु प्रवृत्ति दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन सकती है। कार्यस्थल पर सभी कार्य अपनी देखरेख में ही करवाए तथा अपनी उपस्थिति भी अनिवार्य रखें। अधीनस्थ कर्मचारियों बीच वाद विवाद जैसी स्थिति बन सकती है, जिसका असर व्यावसायिक व्यवस्था पर पड़ेगा। ऑफिस में आपको कोई विशेष अथॉरिटी मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे के लिए समय अवश्य निकाले। एक दूसरे के प्रति विश्वास संबंधों को मजबूत बनाकर रखेगा। स्वभाव में कुछ चिड़चिड़ापन, गुस्से जैसी स्थिति रहेगी। तनाव से मुक्ति पाने के लिए कुछ समय मनोरंजन व परिवार के साथ घूमने फिरने में भी व्यतीत करें।
आपको इस समय और इस स्थिति में अपने पार्टनर के भावनात्मक सहारे की बहुत जरूरत है, लेकिन शायद दूर रहने के का या कुछ अन्य कारणों की वजह से वे आपसे दूर हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें, देवों के देव महादेव भगवान शिव की कृपा से आपके लिए 24 घंटों का समय अब तक का सबसे अच्छा समय रहेगा, अगले 24 घंटों का, क्योंकि यह वह समय होगा जब आपको चारों तरफ से बड़े-बड़े धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है। बड़ी-बड़ी खुशखबरी हो कि आपको प्राप्ति होने वाली है। ग्रह नक्षत्रों की चाल भी आपके पक्ष में साबित होने वाली है। आपको बताना चाहेंगे कि आपके ग्रहों में आपके ग्रहों में जो बड़े परिवर्तन होने वाले हैं, वेद खास रहेंगे आपके लिए। आपकी दोस्तों, अब अचानक किस्मत चमकने वाली है। महादेव आपके ऊपर अत्यंत मेहरबान रहने वाले हैं। दोस्तों, आपके ग्रहों में बड़े परिवर्तन होना तय है, जो कि आपके लिए भाग्य उदय राजयोग का निर्माण करेंगे, धन प्राप्ति के योग बनेंगे। आपके लिए आपके ऊपर महादेव की कृपा सबसे अधिक बनी रहेगी। महादेव का नाम लेकर जो भी आप कार्य शुरू करेंगे, निश्चित तौर पर आपको सफलता दिलाकर रहेगा वह कार्य। दोस्तों, आपको बता दें कि आप अपने जीवन में बहुत ही तेजी से से आगे प्रगति करते हुए आगे बढ़ने वाले हैं, नए नए कीर्तिमान स्थापित करने वाले हैं। आप कामयाबी के अपने जीवन में, चाहे वह प्रयास शिक्षा के क्षेत्र में हो, नौकरी के क्षेत्र में हो, व्यापार के क्षेत्र में हो, नई बड़ी खुशखबरी मिलने तो आपको वाली है। नई खुशखबरी हो के योग हैं, वह भी कार्य बनेगा जिसके लिए आपने प्रयास ही छोड़ दिया था कि यह हमारा कार्य पूर्ण नहीं होता। आप देखेंगे वह कार्य भी बनेगा। अल्प प्रयास से, कुछ प्रयास से ही वह कार्य बनेगा। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अब अंत होगा। दोस्तों, किसी के बहकावे में आकर कोई भी महत्वपूर्ण फैसला आपको नहीं लेना है। सोच समझकर ही आपको आगे बढ़ने की आवश्यकता है। आपके जीवन की सभी प्रकार की विनाशकारी शक्तियों का खात्मा स्वयं भगवान भोलेनाथ करने वाले हैं। समाज में आपका मान सम्मान तेजी से बढ़ने वाला है। दोस्तों, जितना आप गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करेंगे, महादेव प्रसन्न होकर आपकी समस्त मनोकामना को पूर्ण करेंगे। आप अपने जीवन में उतनी तेजी से आगे बढ़ेंगे, न कीर्तिमान स्थापित करेंगे कामयाबी के, क्योंकि आपके ऊपर भगवान महादेव सबसे अधिक मेहरबान रहने वाले हैं। 24 घंटों का समय आपके लिए भाग्य उदय का समय साबित होगा। आप खुद महसूस करेंगे। इस समय को सच्चे मन से महादेव की आराधना करके शुरू किएगा कार्य आपको अवश्य ही सफलता दिलाएगा। दोस्तों, आपकी अधूरी मनोकामनाएं पूर्ण होने वाली है। तान प्राप्ति का भी सुख आपको प्राप्त होने वाला है। संतान प्राप्ति के सुख जो जातक है उनको संतान प्राप्ति के सुख की प्राप्ति होगी और साथ ही साथ नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं। इसके भी योग है। आपके लिए जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मनचाही नौकरी प्राप्त हो सकती है या नौकरी करते हैं और दूसरी नौकरी की चाह रखते हैं तो मनचाही नौकरी की भी प्राप्ति हो सकती है। और साथ ही साथ जो लोग सरकारी नौकरी की कोई परीक्षा दिए हुए तो वह परीक्षा का परिणाम उनके हित में आना तय है। बहुत ही अच्छा समय रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी समय अच्छा है, क्योंकि इस समय में जो भी बड़े परिवर्तन होने वाले हैं ग्रह नक्षत्रों में, वह आपके लिए धन योग का निर्माण तो करेंगे ही करेंगे। साथ साथ आपके भाग्य उदय का भी निर्माण होगा। सोई हुई किस्मत चमक जाएगी, आपकी जाग उठेगी। किस्मत यम क। और दोस्तों, आपको बता दें कि जो लोग व्यापार करते हैं तो व्यापार में भी तरक्की मिलना तय है। जो लोग व्यापार करने का विचार विमर्श कर रहे हैं तो अपने विचार विमर्श को आगे बढ़ाए, कार्य का शुभारंभ कर दें। आप निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। जो लोग कोई अपना काम शुरू करने को लेकर प्रयास कर रहे हैं, चर्चाएं चल रही हैं कि हम यह काम करें, वो काम करें, क्या काम करें, जो भी आपकी समझ में आ रहा है बस आप शुरुआत करें, फिर चमत्कार देखें कैसे आपको उस क्षेत्र में लाभ मिलता है। लेकिन उस जिस भी चीज में, क्षेत्र में आपको कार्य का शुभारंभ करना है तो दोस्तों बहुत लगन दृढ़ निश्चय से ही अब कार्य करना है आपको, तभी आपकी सफलता निश्चित है। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि इस समय में आपको धन का लेन देन भी बहुत सावधानी पूर्वक करना है। मतलब कि लेन देन का मतलब यह है कि धन किसी को नहीं देना है, आपको उधार दो। खास तौर पर आप कान में कान में गांठ मार ले कि किसी को भी उधार नहीं देना है आपको, अन्यथा पैसा भूल जाए कि आपको वह मिलेगा नहीं मिलेगा वह पैसा, क्योंकि पैसे लेना तो बहुत आसान है, देने में उतनी ही परेशानी होती है। तो सोच समझकर आप पैसे दे रहे हैं तो सोच समझकर दे, नहीं तो आपको धन हानि हो सकती है। वह पैसा मुश्किल है आपका मिलना, तो सोच समझकर आप कोई भी कार्य करें, मतलब कि धन का आप then करते देते हैं तो सोच समझ करते। और साथ ही साथ आपको यह भी बताना चाहेंगे कि विवाह से संबंधित कोई प्रयास आपके घर में लगा हुआ है तो वह प्रयास सफल होगा। विवाह से संबंधित कोई शुभ सूचनाएं आपके घर में चल सकती है। चर्चा, कोई अच्छे शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है विवाह से संबंधित, जिसे घर परिवार में खुशनुमा वातावरण रहेगा। मनचाहा आपको प्रेम भी मिल सकता है, जिससे आप प्रेम करते तो अपने प्रेम का इजहार कर सकते हैं। वह निश्चित तौर पर आपको इसमें सफलता प्राप्त होगी। और साथ ही साथ आपको यह भी बताना चाहेंगे कि प्रॉपर्टी में आप निवेश करना चाहते तो प्रॉपर्टी में भी निवेश कर सकते हैं। प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवसाय बहुत अच्छे रहेंगे, इस समय में बहुत अच्छा लाभ देंगे।
आपको जरूर करें। आप प्रॉपर्टी में निवेश, कुछ ना कुछ आपको लाभ अवश्य मिलना है। और आपको यह बता दें कि व्यापार में व्यापार में साथ के लोग जो भी हैं उन पर पैरी नजर बनाकर रखनी है। आपको सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, ये वाली कहानी हो सकती है। आपके साथ आपको धोखा ना मिले, इस प्रकार नजर रखनी है आपको कि आपके मन मुताबिक काम हो रहा है या नहीं, क्योंकि आपसे अलग भी कुछ हो सकता है। आइए दोस्तों, अब हम आपको शुक्र ग्रह को मजबूत करने के कुछ खास उपाय बताने वाले हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में नौ ग्रहों का वर्णन मिलता है। इन सभी ग्रहों का अपना स्वभाव और गुण होता है, जो उन्हीं के अनुसार फल प्रदान करते हैं। आज हम बात करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। वैदिक ज्योतिष में शुक्र ग्रह को सुख, संपदा, ऐश्वर्य, आकर्षण और सौंदर्य का कारक माना जाता है। ये वृषभ और तुला राशि के स्वामी माने जाते हैं। मान्यता है कि जिन जातकों की कुंडली में शुक्र ग्रह की स्थिति मजबूत होती है, उन्हें सभी तरह की सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं। वहीं जिन लोगों का शुक्र ग्रह कमजोर होता है, उनको जीवन में बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। उन्हें मेहनत से काम करने के बाद भी यश नहीं मिलता है। ऐसे में आइए जानते हैं शुक्र ग्रह को मजबूत करने के उपायों के बारे में। हर शुक्रवार को व्रत रखें और सफेद वस्तु जैसे दूध, मोती, दही, चीनी, आटा और दूध, घी आदि चीजों का दान करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिन जातकों की कुंडली में शुक्र कमजोर है, उन्हें नियमित रूप से हर शुक्रवार और पूर्णिमा के दिन शुक्रदेव के इस मंत्र ऊं द्राम द्रीम द्रौं स शुक्राय नमः का जाप करना चाहिए। इससे शुक्र मजबूत होते हैं। दोस्तों, एक और उपाय है, वहीं जिन लोगों की कुंडली में शुक्र ग्रह कमजोर है, वो लोग नियमित रूप से शुक्रवार का व्रत रखें। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत के प्रभाव से सुख, सौभाग्य और समृद्धि बढ़ती है। शुक्रवार के दिन आटा में चीनी मिलाकर चींटी को खिलाएं। इस उपाय से कुंडली में शुक्रदेव मजबूत होंगे और आर्थिक लाभ होगा। मान्यता है कि सफेद वस्त्र, चावल, घी, चीनी आदि किसी कन्या को दान करने से भी कुंडली में शुक्र की स्थिति मजबूत होती है। इसके अलावा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पानी में इलायची डालकर स्नान करने से भी शुक्र ग्रह मजबूत होता है। ज्ञान एक ऐसा खजाना है जो हमेशा बांटने से बढ़ता है और इस खजाने की चाबी निरंतर अभ्यास है। ज्ञान से जुड़ी पांच अनमोल सीख जानने के लिए पढ़ें सफलता के मंत्र। जीवन में धन मिले न मिले, लेकिन ज्ञान का मिलना बेहद जरूरी माना गया है, क्योंकि जिसके पास ज्ञान होता है उसके पास कभी धन की कमी नहीं होती है। यही कारण है कि शास्त्रों में व्यक्ति को ज्ञान को हासिल करने के लिए कठिन साधना करने की सीख दी गई है।
जीवन में बगैर ज्ञान को हासिल किए कोई भी व्यक्ति किसी भी क्षेत्र में सफलता नहीं हासिल कर सकता है। ज्ञान के बगैर इंसान का जीवन अधूरा है। बगैर ज्ञान के कारण व्यक्ति जीवन में अक्सर ठगा जाता है और उसे तमाम तरह के नुकसान उठाने पड़ते हैं, जबकि बुद्धिमान व्यक्ति ज्ञान का उचित उपयोग करते हुए जीवन से जुड़े सभी सुखों को प्राप्त करता है। हालांकि कई बार कुछ लोग किसी विषय में थोड़ा ज्ञान पाते ही इतराने लगते हैं। ऐसा होते ही जीवन में ज्ञान को प्राप्त करने की प्रक्रिया रुक जाती है। आइए जानते हैं कि जीवन में ज्ञान क्यों जरूरी है और व्यक्ति को यह कैसे प्राप्त होता है। दोस्तों, अगले 24 घंटे में खुद को तनाव से दूर रखना, यानी कि टेंशन वाले कामों से बिल्कुल अपने आप को दूर रखें। कोई भी किसी भी प्रकार का टेंशन आपको नहीं लेना है। शांत रहना है। शांत दिमाग आपको चाहिए। दोस्तों, भजन कीर्तन सुन सकते हैं आप। दोस्तों, मंदिर जाकर अपने दिन की अब बात कर सकते हैं। बजरंगबली का नाम लेकर, हनुमान चालीसा का पाठ करके आज के दिन की शुरुआत करें। पूरे दिन शांति रहेगी किसी प्रकार का। दोस्तों, अगर कहीं निवेश कर रहे हो, अपना कीमती पैसा कहीं लगा रहे हो, चाहे व्यापार में लगा रहे हो, चाहे दोस्तों कहीं शेयर मार्केटिंग में हो या इधर उधर कहीं भी भूमि संपत्ति में लगा रहे हो, तो थोड़ा सा सावधान हो जाएगा। समय उतना इन चीजों में अच्छा नहीं है। आप अब दोस्तों अपना कीमती पैसा बचाकर रखें। आने वाले समय में जब परिस्थितियां अच्छी हो जाए तब दोस्तों हम आपको बता देंगे, तब आप अपना कीमती पैसा कहीं भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों, नुकसान जैसे स्थितियों आ सकती है। विद्यार्थी जितने भी हैं, जो भी आपके राशि के विद्यार्थी हैं, ध्यान से सुनिए कि आप अपने पढ़ के प्रति, अपनी दोस्तों तैयारी के प्रति पूरी तरह से सतर्क रहे। फोकस आपका केवल उन पर ही होना चाहिए। व्यर्थ की चीजों में ध्यान ना दें। समय दोस्तों बहुत ही शानदार है। आपको तरक्की मिलने के पूरे योग्य हैं। आपको बहुत ही अच्छे परिणाम मिलेंगे, इसलिए पूरी तरह से दोस्तों मेहनत करते रहे। वहीं कारोबारी मामलों में थोड़ा सा सावधान रहे। शेयर मार्केटिंग हो गई, सट्टे जैसे कम हो गए, इन चीजों से दूरी बना ले, क्योंकि इनमें नुकसान होने के पूरे पूरे संकेत मिल रहे हैं। गैर कानूनी कामों में भी आपको हाथ नहीं डालना है। कम समय में ज्यादा पैसा कमाने के चक्कर में आप दोस्तों किसी भी गैर कानूनी कम में हाथ ना डालें, अन्यथा दोस्तों आपके छवि खराब हो सकती है, आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। किसी प्रकार की इंक्वायरी होने की भी आशंका है। आपको कोर्ट ऑलरेडी और थाने के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं। वहीं दोस्तों नौकरी में अधिकारियों के साथ छोटी सी बात को लेकर भी तनाव हो सकता है। दोस्तों अपने ईगो को, अपने दोस्तों गुस्से को बिल्कुल काबू में रखिएगा। अगर कोई बड़ा अधिकारी आपसे कुछ कह दे तो दोस्तों थोड़ा सा कड़वा जहर समझकर पी लीजिएगा, वरना दोस्तों क्रोध के समय अगर क्रोध किया तो नुकसान आप ही का होने वाला है। पति पत्नी के संबंधों में खट्टी मीठी चलती रहेगी। आज भी दोस्तों यही होने वाला है।
प्रेम संबंधों को अगर आप विवाह में प्रणीत करने की सोच रहे हो, परिवार की स्वीकृति अगर आपको नहीं मिल रही है तो आज समय बहुत ही अच्छा है। थोड़ी सी तैयारी कर लीजिए और आप दोस्तों परिवार की स्वीकृति लेने के लिए जा सकते हैं। थोड़ा कम अवश्य बनेगा। बालाजी महाराज कृपा करेंगे। हर सुबह सुबह ओम हूं हनुमते नामक का जाप करना और अपने कम को दोस्तों पूरा करने का सोच लेना। मैन में कम पूरा होगा दोस्तों। स्वास्थ्य की अगर बात करें तो गैस हो गई या फिर पेट दर्द हो गया, इनसे संबंधित शिकायत आपको सत सकती है, इसलिए खान पीन का पूरा ध्यान रखना है। आपको अपने खान पीन का पूरा ध्यान रखिए। वर्ण दोस्तों आपके अंदर परेशानियों हो सकती है। साथ ही साथ दोस्तों इस समय ध्यान रखिए कि आयुर्वेदिक चीजों का आप जितना इस्तेमाल करेंगे उतना बढ़िया रहेगा। अपने कम की जानकारी ठीक से नहीं होगी। तो दोस्तों आपके अंदर बेचैनी पड़ सकती है, क्योंकि कोई कम का अगर हमें आइडिया ही नहीं है और उसे कम को हमें करना है तो बेचैनी तो बढ़ेगी, टेंशन भी बढ़ेगी, चिंता भी बढ़ेगी। तो दोस्तों जो भी करो उसकी पहले से नॉलेज, ध्यान पहले से रख ले। साथ ही आपको अगले 24 घंटे में अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना है। बिल्कुल अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखने की कोशिश करें। आपका जो यह दिल है हमेशा दोस्तों आपको हरावत है, यानी कि आप दोस्तों अपनी भावनाओं पर काबू नहीं कर पाते, इमोशनल हो जाते हैं, जिसने आप दोस्तों बाद में पछताते भी है। आज आपको दिमाग से कम लेना है, अपनी भावनाओं पर काबू करना है। दिमाग से खेलेंगे तो सब कुछ बढ़िया रहेगा। दोस्तों आपके द्वारा बोली गई बातें लोग दोस्तों गलत वे में ले सकते हैं। आपके द्वारा बोली गई गलत बातों के कारण कुछ समस्या भी हो सकती है, इसीलिए ध्यान रखिए, कुछ भी बोलने से पहले अपने शब्दों का ध्यान रखिए। किसी एक व्यक्ति के लिए भी नाराजगी बढ़ सकती है दोस्तों। आपके जीवन में जो नकारात्मकता चल रही है, यानी कि दोस्तों कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज में आपको कमी जो लग रही है, वह दोस्तों अब दूर होगी कम, पर आपके फोकस रहोगे। रिलेशनशिप में बदलाव करने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं तो समय दोस्तों उतना ठीक नहीं है। हमारी बात को बिल्कुल ध्यान से सुनिए कि हमेशा वह मत करो जो यह दुनिया आपसे करवाना चाहती है। कभी-कभी वो भी करो जो आपका दिल आपसे करने को कहता है, क्योंकि तुमसे बेहतर तुमको और कोई नहीं जानता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। जीवन में हजारों लड़ाई या जितने से अच्छा है, ये जो एक जीवन है दोस्तों, बहुत बड़ा जीवन है, लेकिन इसमें लड़ाइयां को जितने से अच्छा है कि आप खुद पर ही विजय प्राप्त कर लो, फिर जीत हमेशा आपकी शुरू होगी। इसे तुमसे कोई नहीं छीन सकता दोस्तों। अचूक उपाय बताने वाले हैं ये दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा कि ओम हु हनुमंते नमः।
यह हनुमान जी का अत्यंत ही कल्याणकारी और दिव्या मंत्र है जो कभी असफल नहीं होता। कई बार ऐसा देखा गया है कि कई लोग हनुमान चालीसा, हनुमान अष्टक का पाठ हमेशा नहीं कर पाते और जीवन में उनके बहुत समस्या होती है। तो आप दोस्तों रोजाना सुबह नहा धोकर हनुमान जी की पूजा आराधना करें और उसके बाद ऊपर दिए गए इस मंत्र यानी कि ओम हूं हनुमते नमः मंत्र का 21 बार या फिर इक्यावन भाग नियमित रूप से जाप करें। एक बात का ध्यान रखिए कि इस मंत्र का जाप शुरुआत दोस्तों आज से करनी है, यानी कि आज से ही इस मंत्र की शुरुआत कर दे और नियमित रोजाना जपें, आपके जीवन में आने वाली समस्त समस्याओं का हल होगा। मंत्र है ओम हनुमते नमः। अपनी योग्यता और काम करने की ताकत पर भरोसा रखें और आपको परेशानियों का सॉल्यूशन मिलेगा। रुका हुआ पैसा मिलने से आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाएगी। मित्रों, जो कि रुके हुए पैसा प्राप्त करने का आपका काफी समय से जो मन बना हुआ था, वह मन अब पूरा होगा। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि निजी कामों में व्यवस्था के कारण संबंधों को नजरअंदाज न करें और गैर जरूरी यात्रा और खर्चे पर रोक लगाना बहुत ही ज्यादा जरूरी होगा। किसी नापसंद इंसान के घर आने से घर का वातावरण नकारात्मक हो सकता है, तो सकारात्मक बनाकर रखना आप भली भांति जानते हैं। वहीं निजी व्यवस्था के चलते कार्यस्थल पर आप समय नहीं दे पाएंगे और कर्मचारियों की गतिविधियों को बिल्कुल भी नजरअंदाज न करें और नौकरी पेशा लोगों को घर पर भी ऑफिस का काम करना पड़ सकता है। मित्रों, घर परिवार को प्राथमिकता देने से घर का वातावरण मधुर रहेगा और घर में कोई धार्मिक आयोजन भी हो सकता है जो घर में खुशहाली, सुख, शांति और समृद्धि लेकर आएगा। साथ ही अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आपके द्वारा किए गए प्रयत्न सफल हो सकते हैं। फिर भी नकारात्मक विचार की वजह से जीवन में थोड़ी सी निराशा हो सकती है। लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए अपने क्षमता के अनुसार प्रयत्न करें और किसी की पैसों से संबंधित मदद करते समय थोड़ा सा सतर्क रहें। मित्रों, इस समय में शुरुआत जो है वह थोड़ी कमजोर रहेगी, क्योंकि आपके अंदर थोड़ी सुस्ती रहेगी, जिसके कारण आप अपने कार्यों की ओर सक्रिय नहीं रहेंगी। लेकिन इन व्यापार की किसी डील के फाइनल होने के बाद आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार होगा, जिसके कारण आप अपने कामों की ओर भी सक्रिय रहेंगे। और जो लोग साझेदारी में किसी व्यवसाय को करते हैं तो उनको लाभ हो सकता है। मित्रों, लेकिन आप अपने जीवन साथी के लिए को उपहार लाने की योजना भी बना सकते हैं और आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने भाई बहनों के साथ मिलकर संतान के विवाह में आ रही समस्या का समाधान खोजना होगा, नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इससे मेन ध्यान रखिएगा मित्रों कि अगर समय रहते आपने शुक्र की समस्या का समाधान खोज लिया तो यह आपके लिए ही बढ़िया रहेगा।
साथ ही नौकरी कर रहे जातकों को अपने आसपास रह रहे ऐसे लोगों से सावधान रहना जो मोह के आगे तो आपकी तारीफ करते हैं, लेकिन पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं, क्योंकि वह आपकी पीठ में छुरा घोंपने का काम करेंगे और वह आपकी अधिकारियों से आपकी चुगली भी लगा सकती हैं और आपका प्रमोशन भी रुकवा सकते हैं। तो ऐसे में मित्रों, आपको यही हिदायत दी जाती है कि आपको अपने चारों ओर अपने आसपास के लोगों पर पैनी नजर रखनी होगी और ऐसे लोगों से दूरी बनाकर भी रखना होगा। और सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को किसी की भी बातों का सुनी बातों पर भरोसा नहीं करना है। विद्रोह जब तक आप किसी को देखना लें, जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा कि आपको किसी की विवादों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है। यदि वह बातें आपके आंखों के सामने हो रही हो तो ठीक है, और आप विवाद हो सकता है जिनके कारण आप परेशान रहेंगे और आपका व्यवहार में भी कुछ बदला बदला लगेगा। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि छोटे व्यापारियों को व्यापार में कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे और उनके कुछ शत्रु भी उनके मित्र बनते नजर आएंगे, जिसे देखकर उन्हें हैरानी होगी। लेकिन उन्हें उन पर भरोसा करने से पहले उन पर कड़ी नजर रखनी होगी, तो कहीं वह उनका भरोसा ना तोड़ दें। इससे में ध्यान रखिएगा मित्रों कि कुछ शत्रु जो है वह आपसे मिल जाएंगी, लेकिन आपको उनके पहचानने में गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अपने कठिन विषयों को समझने में विद्यार्थियों को आसानी होगी, जिसके कारण शिक्षा में आ रही समस्याएं भी समाप्त होंगी और नवविवाहित जांच को कि जीवन में किसी नए मेहमान की दस्तक हो सकती है, जिसके कारण वह प्रसन्न रहेंगे और आप अपने व्यवसाय की कुछ योजनाओं को बनाने विधि समय व्यतीत करेंगी। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि प्रेम जीवन जी रहे आपके लिए यह समय जो है प्रसन्नता दायक रहने वाला ही, क्योंकि वह अपने साथी के बारे में अपने परिवार के सदस्यों से बातचीत कर सकते हैं, जिसके कारण उनके विवाह की बात भी आगे बढ़ सकती है। और जो लोग लंबे समय से किसी वाहन की खरीदारी के लिए कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं खरीद पा रहे थे, तो उनका वह सपना भी पूरा होने वाला है। अर्थात मित्रों, आप काफी लंबे समय से इसकी योजना भी बना रही थी और आपके मन में विचार भी आ रही थी, तो आपका सपना भी पूरा होगा और विद्यार्थियों को भी शिक्षा में मन मुताबिक परिणाम मिलने के कारण उनकी परीक्षा का एवं उनकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा। मित्रों, आप अपनी संतान की समस्याओं को सुनने में कुछ समय व्यतीत करेंगे और उनका समाधान भी खोजने में सफल रहेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि किसी से भी धन का लेन देन करने से पहले सावधानी बरतनी होगी, नहीं तो बाद में आपको केवल पछतावा ही मिलेगा और पछताना पड़ता आ जाए। और ध्यान रखिएगा कि आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि का समय रहेगा, जिसके धर्म आप किसी से भी नहीं डालेंगे और सभी से बातें शेयर करेंगे और अपनी बात सभी के सामने रखेंगे। व्यापार कर रहे लोगों को भी मन मुताबिक लाभ मिलेगा, जिसके कारण वह प्रसन्न रहेंगे। लेकिन उन्हें अपने किसी मित्र के स्वास्थ्य में गिरावट के कारण थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो ऐसे भी विद्रोह ध्यान रखिए। जा कितने मित्र की सहायता करते समय आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि मित्र का रिश्ता बहुत बड़ा होता है। आप छोटी दूर की यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए लाभदायक रहेगी, और आपका अपने माता दी से यह कोई वाद विवाद उत्पन्न पर तो आपको सिंपली वाणी की मधुरता को बनाए रखना होगा, नहीं तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बाबा महाकाल के चरणों में नमन करने के लिए जय श्री महाकाल अवश्य ही लिखें।